My name is Abhishek and along with me Dr. Hitesh Kolota. We are here for two reasons today. सबसे जो पहला है CGC जो हमारी scholarship है वो कल हमने launch किये है, former deputy CMG ने launch किये है. और second one ये office हमने आज open किया है, so that जमू और कश्मीर के बच्चों को हम जो है facilitate कर सके हैं. कल को उनकी कोई भी query है regarding admission, regarding fees, regarding documentation, तो उनको बार-बार चंडिगर नाना पड़े, वो यहीं आके सारा कुछ resolve होगा, कल को counseling session वो attend करना चाहते हैं, तो इसी जो office में है, वो सब कुछ सुविधाएं उनको दी जाएंगे. काउंसलिंग बच्चे प्लस टू में जैसे पढ़ रहे हैं, तो कई बार बच्चों को पता नहीं होता कि प्लस टू किया क्या option है हमारे पास available हैं, तो उसके लिए हम सब कुछ बच्चों को बताएंगे, ऐसा नहीं क्यों हमारे campus आएं, तो कुछ भी हो, हमसे information लेना चाहते skill के लिए हैं, for example, अगर हम B.Tech की बात करें, तो B.Tech में, for example, जैसे हमारा computer science है, या कोई भी हम courses की बात करते हैं, तो हमारा training and placement department है, बेकर आज की date में हर बच्चा ये चाहता है कि जब भी वो कोई भी college join करें, तो बिना नौकरी के वहां से ना निकले, तो हमारी management का उस पे स्टार्ट करवाते हैं, जिसमें हम बच्चों की languages होगी, उनका G.D. हो गया, ठीक है, जितना भी companies को चाहिए, हम वो सब कुछ day one से कराते हैं, so that जब तक बच्चा seven semester में आता है, वो पूरी तरह prepare होता है placement के लिए, उसको पता होगा company मेरे से क्या-क्या पूछ सकती है, कैसे कि मैंने interview handle करना है, तो वो one of the best key place, जो चीज है हमारे campus की placement, जिसके लिए CGC जाना जाता है, आप किस तरह से बच्चों का welcome करते हैं, मैं actually सब के बहले चीज हमने, जो last year भी हम बात कर रहे हैं, कि हमने CGC जोश करके scholarship launch की थी, last year भी, जो हमने 5 crore की launch की थी, आड जिसके अंद परसं तक की scholarship बच्चों को offer कर रहे हैं, मैं criteria रहेगा कि बच्चे को appear करना है examination के इंदर, किसी भी branch को हो सकता है, arts, commerce, medical and non-medical, बच्चों उसमें appear करेगा, online test होगा, and 4 phases में हमने online test रखा है, इस्वरी, that is 1st phase होगा April 2nd मही में, then 3rd June में and July में, बच्चों 4 phases में किसी में भी सकता है, ठीक है, and उसके बाद जो भी appear होगा, जो result होगा, उसके basis में scholarship रहे ही,